तो यार कैसे हो? तो यार आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं annihilator operator skill के बारे में। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप एनाइलेटर को अच्छे से यूज़ कर सकते हैं अपने एनिमीज के सामने उसके फुल पोटेंशियल पे और इजीली काफ़ी सारे किल्स निकाल सकते हैं। तो ये आपको काफ़ी काम आने वाले Tips and tricks आपके रैंक मैचेस के टाइम पे। तो अगर आपको करने हैं रैंक मैचेस में काफ़ी सारे किल, तो ये वीडियो को एंड तक देखना बिल्कुल मत भूलना गाइस। जैसा कि आप जानते होंगे most of the operator skills को गाइस ये लोगों ने नर्फ कर दिया है एक्सेप्ट फॉर ग्रेविटी स्पाइक्स। तो ये ऑपरेटर स्किल काफ़ी अच्छा होने वाला है, तो यही वीडियो के इसमें हम लोग देखेंगे कि कितना अच्छा है वो। तो यार बढ़ते वीडियो की तरफ एंड सब्सक्राइब बटन के ऊपर नारियल फोड़ते हुए चलिए शुरू करते हैं। तो गाइस इसमें सबसे पहले तो मैं आपको बता देता हूँ कि इसमें मिलती है टोटल छः बुलेट्स जिसको आप चला सकते हैं अपने एनिमीज पे। मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप ये छः की छः बुलेट्स को एकदम परफेक्टली यूटिलाइज कर सकते हैं अपने सारे एनिमीज को मारने के लिए और छः किल काफ़ी आसानी से एनाइलेटर से ले सकते हैं। और अगर आपने ये एनाइलेटर को परफेक्टली यूज़ कर लिया, छः किल्स कर लिया इससे, तो आपका गोलायत काफ़ी इजीली आ जाएगा और आप काफ़ी भी डोमिनेशन में आ जाएंगे। और क्या पता आप बीटॉल भी ला सके अगर आप उसके बाद थोड़ा और वहाँ पर किल कर पाए तो। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हिट बॉक्सेस कहाँ तक है इसके। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये मैंने इसके थोड़ा सा बाहर मारा, तो ये जहाँ पे इसका बॉक्स है जब तक ये उस एरिया के अंदर है तब तक ये वन शॉट होगा, सीधा किल होगा। उसके बाहर कहीं भी जाएगा तो ये किल नहीं होगा। जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर मैं मार रहा हूँ, लेकिन जैसे ही वो बॉक्स के एरिया के अंदर गया तभी जाके उसको लगा। तो ये जो इसके आसपास जो बॉक्स बन जाता है उसके एरिया में ही मारना है आपको गाइस, उसके बाहर कहीं भी मारा तो आपका एमो वेस्ट हो जाएगा। तो गाइस जो एनाइलेटर है वो मिलता है टीयर 25 पे बैटल पास के। तो आप सोच रहे होंगे मैं इतना जल्दी कैसे पहुंचा। तो अगर आपको इसके ऊपर भी एक वीडियो चाहिए कि टीयर कैसे आप करें फास्ट, तो मैं आपको वो वीडियो भी बना सकते हैं हम लोग। तो नीचे कमेंट सेक्शन में लिख दीजिए गाइस। एंड अभी आ जाते हैं फिर से अपने टॉपिक की तरफ। तो ये गाइस आपको काफ़ी काम आएगी लॉन्ग रेंज और मिड रेंज में, लेकिन आज आप, आप इसको लॉन्ग रेंज में यूज़ कर रहे हैं तब आपको एक जगह पे स्टेबल खड़े रहना है। आप अगर मूव करते करते लॉन्ग रेंज में मारेंगे तो आपके शॉट्स नहीं कनेक्ट होंगे गाइस। तो ये ऑपरेटर स्किल जो लोग एल एम जी चलाते हैं और स्नाइपर चलाते हैं उनके लिए काफ़ी अच्छा रहेगा, क्योंकि ये लॉन्ग रेंज और मिड रेंज में काफ़ी अच्छा है।
तो गाइस अगर आपको ये वेपन को अच्छे से चलाना सीखना है, ये ऑपरेटर स्किल को अच्छे से चलाना सीखना है, तो मेरे हिसाब से आपको खेलना चाहिए वन शॉट वन किल। उसमें भी कुछ ऐसा ही रहता है। तो आप अगर वो खेलेंगे तो आप इसमें एक्सपर्ट बन सकते हैं एनाइलेटर यूज़ करने में, जो मिड और लॉन्ग रेंज में रहता है। तो गाइस अब बात कर लेते हैं इसके कुछ एडवांटेजेस के बारे में गाइस। तो इसका जो पहला एडवांटेज है वो है इसमें हिट मार्कर बिल्कुल नहीं आता है अनलेस सामने वाला प्लेयर इनविंसिबल हो।
डायरेक्ट किल हो जाता है। तो ये काफ़ी अच्छी बात है। बाकी सारे ऑपरेटर स्किल में कभी कभी आपको ऐसा देखने को मिल जाता है कि हिट मार्कर आया, जैसे कि वॉर मशीन में अभी काफ़ी ज़्यादा देखने लगे हैं हम लोग। वहाँ पर वॉर मशीन आप चलाते हैं, एनिमी को थोड़ा सा डैमेज होता है लेकिन वो मरता नहीं है। बट ये ऑपरेटर स्किल के साथ ऐसा नहीं होगा, या तो आपका शॉट मिस होगा या तो सीधा एनिमी किल होगा। तो आपको इसमें ज़्यादा कंफर्म किल्स मिलेंगे when compare to other operator skills. तो गाइस ये अप्रॉक्सीमेटली 14 टू 15 किल्स में आ जाता है और अगर आप इसे डोमिनेशन में यूज़ कर रहे हैं तो ये डोमिनेशन में काफ़ी यूज़फुल होगा। अगर आपका 50 पॉइंट्स के पहले आ जाता है रैंक मैच में ये एनाइलेटर, तो आप इसको दो बार लेकर आ सकते हैं एक मैच में। और हाँ गाइस, एक बुलेट कभी-कभी दो लोगों को भी मार सकती है, देख सकते हैं आप, जैसे कि आप यहाँ पर दो लोग लाइन में खड़े थे तो दो लोगों को क्लियरली इसने मार दिया एक साथ। तो गाइस अब देख लेते हैं कि यार क्या इससे आप वॉल बैंग करके मार सकते हैं कि आपको पता है एनिमी इसके पीछे है तो आप इसे वॉल बैंग कर सकते हैं। जी हाँ गाइस, आप इसे वॉल बैंग कर सकते हैं, बट आपको वो स्क्वायर नहीं दिखाई देगा तो आपको अपने अंदाजे से मारना पड़ेगा कि एनिमी कहाँ पर है। तो हाँ गाइस, ये सबसे बेस्ट ऑपरेटर स्किल बन जाता है अगर आप इसे मूविंग टारगेट पे नहीं मार रहे हैं तो, क्योंकि आपको maximum कंफर्म्ड kills देगा। गाइस अगर आपको ये वीडियो अच्छा लग गया तो लाइक कर दीजिए इस वीडियो को, शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ और सब्सक्राइब कर दीजिए हमारे चैनल को। मैं आपसे मिलूंगा अगले वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू फॉर वॉचिंग. ना लाइक किया क्या बट बट गाइस कहीं जाने की कोई ज़रूरत नहीं। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लग गया हो तो क्या पता आपको हमारे दूसरे वीडियोस भी अच्छा लग जाए। क्लिक कीजिए यहाँ पर और सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को।